दोस्तों स्वागत है आप सभी का। आज हम 17 और 18 अगस्त के सभी इंपॉर्टेंट currentaffairs को डिस्कस करेंगे। आइए शुरुआत करते हैं आज के Prelims mantra की। पहले आर्टिकल में हम जर्मनी की लोकेशन जान लेते हैं। देखिए ये जर्मनी है, इसके नॉर्थ में आपको डेनमार्क देखने को मिलता है। अगर ईस्टर्न बॉर्डर की बात करें तो हमें पोलैंड, चेक रिपब्लिक और ऑस्ट्रिया देखने को मिलता है। साउथ में आपको स्विट्जरलैंड देखने को मिलती है। अगर बात की जाए वेस्ट साइड में तो हमें पहले France, then Luxembourg, then Belgium and ये आपको नीदरलैंड देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको दो इंपॉर्टेंट सीज देखने को मिलते हैं, एक तो नॉर्थ सी और दूसरा है बाल्टिक सी। अब ये रिसेंटली न्यूज़ में था क्यों? कैनबीज आपको पता होगा, आपने कभी भांग के बारे में सुना है? अब यहाँ ये कहा जा रहा है जर्मनी में कि भाई अगर कोई पर्सनल यूज़ के लिए भांग को इस्तेमाल करना चाहता है, रिक्रिएशनल पर्पजेस के लिए, हेल्थ के लिए, तो उसके लिए यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि आप 25 ग्राम तक कैनबीज को कैरी कर सकते हैं। इसके अलावा कहा यह भी जा रहा है कि अगर कोई पर्सन घर के अंदर 3 प्लांट उगाता है तो उसके ऊपर भी कोई भी लीगल कार्यवाही नहीं होगी। तो फिलहाल ये बिल आया है, देखते हैं पास होता है कि नहीं, लॉ मेकर इसे अप्रूव करते हैं कि नहीं, बट फिलहाल के लिए इसे याद रखना कि जर्मनी आपका न्यूज़ में था। आइए अब बात करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की। इस आर्टिकल में हम जानेंगे लेक टीटीकाका की लोकेशन को। देखिए ये जो लेक टीटीकाका है ये पेरू और बोलीविया के बीच में यहाँ पे लोकेटेड है। अब ये न्यूज़ में क्यों था? देखिए ये जो आपकी वाटर लेवल है इस लेक का वो कॉन्स्टेंटली डिक्लाइन कर रहा है और इसके पीछे दो तीन रीजंस हैं। पहला रीज़न तो आप क्लाइमेट चेंज ही लगा लीजिए। क्लाइमेट चेंज की वजह से बरसात यहाँ पर कम हो रही है, जिसके कारण यहाँ पर इस लेक का पानी कम हो रहा है। दूसरी चीज़, यहाँ पर मेट्रोलॉजिकल प्लस हाइड्रोलॉजिकल ड्रॉट्स आए हैं कॉन्स्टेंटली आपके लास्ट 10-11 सालों में, इसकी वजह से भी इस लेक का जो वाटर लेवल है वो कम हुआ है। फिर इस लेक के साथ कुछ दो तीन बुनियादी प्रॉब्लम और भी हैं। जैसे अगर बात की जाए इस लेक में आसपास की सभी सिटीज़ का जो जैसे वाटर बॉडीज़ यहाँ पर आके ड्रेन करती हैं तो वो साथ में लेके आती है कुछ पोल्यूटेड वाटर। तो ऑलमोस्ट जितनी भी यहाँ पर इस लेक के आसपास सिटीज़ हैं उन सभी का कचरा इस लेक में आके डिपॉजिट होता है। तो pollution is also one of the major source जिसकी वजह से यहाँ पर प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। चौथा रीज़न, यहाँ पर ओवर फिशिंग देखने को मिल रही है। तो ओवर फिशिंग के कारण भी ये लेक थोड़ी ट्रबल में है, क्योंकि बहुत सी आपकी लेक के अंदर जो इंपॉर्टेंट स्पीशीज मिलती थी अब वो वर्ज पे हैं ख़त्म होने की, मतलब एक्सटिंक्ट होने की। तो यहाँ पर इस आर्टिकल में आपको इतना ही जानना था। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। इस आर्टिकल में हम बात करेंगे सेंटर द्वारा लॉन्च किए गए global initiative on digital health के बारे में। देखिए ये जो इनिशिएटिव है ये लॉन्च किया गया इंडिया और डब्ल्यू एच ओ के द्वारा। इसे लॉन्च किया गया था जी ट्वेंटी की एक मीटिंग के दौरान जिसका नाम है global initiative on digital health. अब देखिए आपको यहाँ पर कुछ चीज़ें समझनी है।
ये तो हमें सभी को पता है कि कोविड नाइन्टीन के टाइम पे वर्ल्ड हमारा तैयार नहीं था, किसी भी तरह का सर्वेलेंस प्रॉपर नहीं था, जिसकी वजह से वी वर कॉट अनप्रिपेयर्ड। अब यहाँ हमारी कोशिश ये है कि नेक्स्ट टाइम कोई भी हेल्थ इमरजेंसी आती है, दुनिया को हिट करती है, उससे पहले हम कुछ काउंटर मेजर्स को डेवलप कर लें। तो इसके लिए हमें चाहिए कि सभी कंट्रीज आपस में डाटा को शेयर करें, यानी डाटा कन्वर्जेंस देखने को मिले, एक इंटरफेस हम क्रिएट कर सके हेल्थ प्लेटफॉर्म का, और दूसरी चीज़ एक डिजिटल हेल्थ स्पेस को हम क्रिएट कर सके जहां पर ना केवल हॉस्पिटल्स, पेशेंट्स बल्कि रिसर्च इंस्टीट्यूशन भी साथ में जुड़ सकें। अब इसमें तीन तरह के ट्रैकर हैं आपके। पहला है इन्वेस्टमेंट ट्रैकर कि कौन कितना पैसा दे रहा है, कहाँ पर वो पैसा इस्तेमाल हो रहा है, इन सभी के बारे में यहाँ पर फोकस किया जाएगा। दूसरा आ जाता है आपका आस्क ट्रैकर, जहाँ पर आप पूछ सकते हैं किस तरह की सर्विसेज ये प्रोवाइड कर रहे हैं। तीसरा आ जाता है आपका लाइब्रेरी। लाइब्रेरी में आप ये समझिए कि जो पहले के हमारे जितना भी डाटा है हेल्थ सेक्टर से रिलेटेड, उन सभी को यहाँ पर डाला जाएगा। तो ये इनिशिएटिव के बारे में आपको इतना ही याद रखना था। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। इस आर्टिकल में आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखनी है। देखिए, आपसे कुछ साल पहले UPSC ने पूछा था कि अगर कोई इंसान अपनी पसंद के लड़का या लड़की से शादी करना चाहता है तो वो कौन से आर्टिकल के अंडर आता है। अब ऐसे ही एक केस आया जहां पर डिवोर्स का कारण बना फॉल्स एलिगेशन। देखिए, यहां पर केस है एक महिला का जिन्होंने अपने पति को बहुत ज़्यादा प्रताड़ित किया मेंटली, जिसकी वजह से उन्होंने डिवोर्स पिटीशन डाल दी। उनकी वाइफ का ये झूठा आरोप था कि भाई उनका कहीं किसी और लड़की के साथ चक्कर चल रहा है। अल्टीमेटली कोर्ट ने इसे एक मेंटल क्रुएलिटी के तौर पे देखा और यहाँ पर यह कहा कि भाई जिस मैरिटल रिलेशन में भरोसा नहीं है वो सर्वाइव नहीं कर सकता है, और इस बिना पे उन्हें डिवोर्स ग्रांट कर दिया गया। तो यहाँ पर आप याद रखना कि हो सकता है UPSC में आपसे ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए, तो लाइक कुछ Prelims में आ सकता है या इंटरव्यू में आ सकता है। तो that is the knowledge that you have to gain from this point. आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। इस आर्टिकल में हम बात करेंगे कैग की एक रिपोर्ट के बारे में। देखिए, आप सभी को पता है कैग एक कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी है जो कि एक बुलवर्क है हमारी डेमोक्रेसी का। इसके बारे में जिक्र किया गया आर्टिकल 48 से लेके 51 तक। इन आर्टिकल्स के अलावा आर्टिकल 279 में भी इसके बारे में बात की गई है। अगर बात की जाए आर्टिकल 48, 148 बात करता है इनकी अपॉइंटमेंट ओथ और सर्विस कंडीशन के बारे में। 49 बात करता है इनकी ड्यूटी और पावर के बारे में। 51 बात करता है कि इन्हें रिपोर्ट सबमिट करनी होती है प्रेसिडेंट को या गवर्नर को, जो कि आगे फर्दर लेजिस्लेटिव असेंबली या पार्लियामेंट के सामने इनकी रिपोर्ट को रखते हैं। ये ऑर्गेनाइजेशन इंश्योर करती है कि कैसे हम फाइनेंशियल अकाउंटेबिलिटी को इंश्योर कर सकते हैं एग्जीक्यूटिव की, और इसी वजह से ये एक्ट करता है फ्रेंड फिलोसफर गाइड आपकी पब्लिक अकाउंट कमेटी का।
अब यहाँ पर कैग ने एक चीज़ रिवील की है कि जो नेपाल की जो टी है ऑलमोस्ट सेम टोपोग्राफी में मिलती है, वेदर और क्लाइमेट कंडीशन लगभग सेम है, इनको मिक्स किया जा रहा है दार्जिलिंग टी के साथ, जो कि जीआई टैग का जो आपका कॉन्सेप्ट है उसका वायलेशन है। क्योंकि जीआई टैग में हम क्या कहते हैं कि हम इस चीज़ को प्योरिटी के साथ प्रोवाइड कर रहे हैं, इसमें कोई मिक्सचर नहीं है, कोई धांधलेबाजी नहीं है। तो यहाँ पर टी बोर्ड ऑफ इंडिया को कहा गया है कैग के द्वारा कि आप नेसेसरी स्टेप लीजिए, ये जीआई टैग मिला हुआ दार्जिलिंग टी को आप इंश्योर कीजिए कि इसकी क्वालिटी को आप सही मेंटेन कर सकें। यहाँ अगर बात की जाए टी बोर्ड ऑफ इंडिया की, तो ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंडर आती है। इसके बारे में इतना ही याद रखना। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। इस आर्टिकल में हम जानेंगे दुनाबे रिवर की लोकेशन को। देखिए, दुनाबे रिवर आपकी तीन कंट्री से होकर निकलती है, एक तो रशिया, बेलारूस और यूक्रेन। अभी रिसेंटली आप सभी को पता होगा दुनाबे वाले एरिया में कुछ पोर्ट्स थे, कुछ ग्रेन स्टोरेज फैसिलिटीज थी जिसके ऊपर रिसेंटली टारगेट कर रहा था आपका रशिया। इसमें से कुछ इंपॉर्टेंट पोर्ट्स आपके न्यूज़ में रहे हैं, जैसे ओडेसा, क्रोनोमोरस्क और पेवदेने। अब यहाँ पर क्या हुआ कि इन पोर्ट्स के ऊपर अटैक होने की वजह से ग्लोबल सप्लाई चेन जो है वो डिसरप्ट होगी। अब पूरा थोड़ा आपको बैकग्राउंड बता देता हूँ जिससे आपको चीज़ें समझने में आसानी रहेगी। देखिए, अगर आप इस मैप में देखते होंगे तो ये आपका सी ऑफ अजोव है। अजोव और ब्लैक सी को अलग करता है एक स्ट्रेट ऑफ क्रच। यहाँ पर ये क्रीमिया वाला पार्ट है जिसे 2014-15 में रशिया ने कब्जा कर लिया था। अब रशियन टेरिटरी को क्रच वाले एरिया से, यानी आप ये कह सकते हैं कि ये जो क्रीमिया वाला एरिया है इससे कनेक्ट करता है एक रोड जो स्ट्रेट ऑफ क्रच के ऊपर से जा रहा था। रिसेंट टाइम में ड्रोन हमले के थ्रू जो आपकी यूक्रेन है उसने इस पुल को तोड़ दिया, जिसके बाद से रशिया ने जो ग्रेन एक्सपोर्ट का जो कॉन्ट्रैक्ट हो रखा था यूएन के साथ उसे वायलेट कर दिया। मतलब यहाँ पर रशिया ने कहा कि भाई आप मेरे इलाके पे अटैक कर रहे हैं तो यहाँ मैं आपको ब्लैक सी से किसी भी तरह का एक्सपोर्ट नहीं करने दूंगा। अब हुआ ये कि जैसे ही एक्सपोर्ट रुका, जैसे यहाँ पर वीट है, सनफ्लावर्स वगैरह आपके मिलते हैं, तो इसकी वजह से पूरे वर्ल्ड ओवर आपको प्रॉब्लम देखने को मिली, फूड इन्फ्लेशन देखने को मिली। खासकर यहाँ पर आप अफ्रीकन कंट्रीज़ को देखते हैं तो वहाँ पर ज़्यादा आपको प्रॉब्लम देखने को मिली। तो अभी हाल फिलहाल में यूक्रेन एक ऑल्टरनेटिव रूट को यूज़ कर रहा है, जहाँ पर ये रोमानिया के पोर्ट का इस्तेमाल कर रहा है। रोमानिया से सर्बिया होते हुए, हंगरी होते हुए, स्लोवाकिया, देन ऑस्ट्रिया, जर्मनी और यहाँ से नीदरलैंड के पोर्ट से ये अपने सभी जो फूड आइटम्स हैं इनका एक्सपोर्ट कर रहा है, यानी ग्रेन्स का एक्सपोर्ट कर रहा है। तो यहाँ आपको इस एरिया के बारे में इतना ही याद रखना था, क्योंकि बाकी चीज़ों के बारे में तो हम लगभग बात कर ही चुके हैं, जैसे यूक्रेन के आसपास कौन-कौन सी कंट्रीज देखने को मिलती हैं। तो चलो एक बार जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दो यूक्रेन किन किन कंट्रीज के साथ बॉर्डर शेयर करता है। 2023 के एग्जाम में UPSC ने ऑलरेडी आपसे ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। इस आर्टिकल में हम जानेंगे पार्शल आइलैंड की लोकेशन।
अब पार्शल आइलैंड अभी रिसेंटली न्यूज़ में क्यों रहा? देखिए, कहा जा रहा है कि साउथ चाइना के इस डिस्प्यूटेड टेरिटरी में, मतलब ये जो एरिया है ये कई कंट्रीज क्लेम करती है। यहाँ पर वियतनाम कहता है कि ये हमारा, फिलीपीन भी इसे क्लेम करता है, अगर बात की जाए चाइना भी इसे क्लेम करता है एंड ताइवान भी इसे क्लेम करता है। तो काफ़ी डिस्प्यूटेड एरिया है ये। अभी रिसेंटली एक सैटेलाइट इमेज रिलीज हुई जिसके थ्रू हमें ये पता लगा कि चाइना यहाँ पर एयर स्ट्रिप बना रहा है। तो आपको याद रखना है कि तीन इंपॉर्टेंट आइलैंड्स हैं जो इस एरिया में डिस्प्यूटेड है। एक तो Paracel island, Scarborough islands and then ये आपके स्पार्टली आइलैंड्स। ये तीनों ही आपकी साउथ चाइना सी में लोकेटेड है और तीनों के ऊपर क्लेम करता है आपका चाइना। तो यहाँ इस आर्टिकल में आपको इतना ही जानना था। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। इस आर्टिकल में हम बात करेंगे गवर्नमेंट की एक स्कीम के बारे में, दैट इज विश्वकर्मा योजना। इस विश्वकर्मा योजना को तेरह हजार करोड़ गवर्नमेंट प्रोवाइड करने वाला है। यहाँ पर तेरह सौ लिख दिया था गलती से, आप तेरह हजार कर लेना। अब यहाँ किसको बेनिफिट मिलेगा? देखिए, भारत के अंदर बहुत से ट्रेडिशनल क्राफ्टमैन हैं, जैसे कारपेंटर्स हो सकते हैं, बोट मेकर्स हो सकते हैं, फिशिंग नेट्स बनाने वाले हो सकते हैं, कोबलर्स हो सकते हैं, लोहाकार हो सकते हैं, देन सुनियारे हो सकते हैं। इन सभी को ये इस स्कीम के अंदर बेनिफिट मिलेगा। ये स्कीम पाँच साल तक के लिए कारगर रहेगी, यानी दो हज़ार सत्ताईस अट्ठाईस तक इसे इंप्लीमेंट किया जाएगा, जिसके तहत अट्ठारह ट्रेडिशनल ट्रेड्स को कवर किया जाएगा। अब यहाँ हम करने क्या वाले हैं? देखिए, इसमें दो ट्रेंचेस में हम लोन प्रोवाइड करेंगे जो भी कारीगर्स हैं उनको, ताकि वो अपने काम को बढ़ा सकें। पहली आप ट्रेंच में देखेंगे कि एक लाख रुपए लोन दिया जाएगा। इसको चुकाने का जो दर रहेगा, मतलब rate of interest, that is five percent. अगर टाइमली इस लोन को चुका दिया जाएगा तो इसके बाद दो लाख तक का और लोन ले सकता है यहाँ पर कोई भी आपका ट्रेडिशनल क्राफ्टमैन, ताकि वो अपने काम को और बढ़ा सके। जैसे मान लीजिए एक टेलर है, उसने एक बड़ी शॉप लेनी है किराए पे, बट या किराए पे लेनी है, या आप ये कह लीजिए कि कोई ढंग की जगह पर अपना बूथ खोलना है, तो उसके लिए यहाँ पर ये पैसा काफ़ी पर्याप्त हो सकता है। अब यहाँ इनको सर्टिफिकेट्स भी मिलेंगे, यानी विश्वकर्मा सर्टिफिकेट, साथ के साथ इनको कुछ बेसिक और एडवांस स्किल प्रोवाइड किए जाएंगे। बेसिक स्किल्स की पाँच दिन की ट्रेनिंग रहेगी, जिसके लिए पाँच सौ रुपये स्टाइफन पे किया जाएगा। साथ के साथ पंद्रह दिन की एडवांस ट्रेनिंग भी रहेगी। यहाँ पर फोकस है कि कैसे इन्हें लेटेस्ट से लेटेस्ट उपकरण प्रोवाइड किए जा सके और इनके स्किल की अपग्रेडेशन करी जा सके। तो यहाँ इस आर्टिकल में आपको इतना ही जानना था। अगर आप हमारे हैंड रिटन कंटेंट को डाउनलोड करना चाहते हैं ताकि आपको नोट्स बनाने की चिंता ना करनी पड़े, तो आप इस क्यूआर कोड को स्कैन करके हमारे Telegram channel UPSC मंच को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।